हेलो स्टूडेंट, आपका Rahul Classroom में स्वागत है। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं जैक बोर्ड की क्लास ट्वेल्व की सब्जेक्ट हिस्ट्री का सेट वन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, मोहनजोदारो की खोज किसने की थी? तो इसका सही आंसर है आपका राखल दास बनर्जी ने। आगे चलते हैं हम लोग। डॉकयार्ड यानी गोदीवाड़ा का अवशेष किस नगर से प्राप्त हुआ? तो इसका सही आंसर है लोथल से। आगे चलते हैं हम लोग। मौर्य वंश के अंतिम शासक कौन थे? तो इसका सही आंसर है बृहद्रथ। आगे चलते हैं हम लोग। अर्थशास्त्र के रचयिता कौन थे? तो इसका सही आंसर है कौटिल्य। आगे चलते हैं हम लोग। मृतकों का टीला किसे कहा गया है? तो इसका सही आंसर है मोहनजोदारो। आगे चलते हैं हम लोग। हड़प्पा नगर की खोज किस वर्ष हुई है? तो इसका सही आंसर है आपका 1921। आगे चलते हैं हम लोग। सिंधु घाटी सभ्यता में नृत्य करते हुए लड़की की मूर्ति किस स्थान से प्राप्त हुई है? तो इसका सही आंसर है मोहनजोदारो। आगे चलते हैं हम लोग। मौर्य साम्राज्य की स्थापना किसने की? तो इसका सही आंसर है चंद्रगुप्त मौर्य। आगे चलते हैं हम लोग। मौर्य साम्राज्य में प्रचलित मुद्रा का नाम क्या था? तो इसका सही आंसर है पन। आगे चलते हैं हम लोग। मुद्रा राक्षस लेखक निम्न में से कौन है? तो इसका सही आंसर है विशाख दत्त। आगे चलते हैं हम लोग। निम्नांकित में से कौन मौर्य वंश का शासक नहीं है? तो इसका सही आंसर है अजात शत्रु। आगे चलते हैं हम लोग। चंद्रगुप्त मौर्य ने सेल्यूकस को कब पराजित किया? तो इसका सही आंसर है 305 बीसी में। आगे चलते हैं। अमरावती का स्तूप किस राज्य में स्थित है? तो इसका सही आंसर है आपका आंध्र प्रदेश। आगे चलते हैं हम लोग। बुद्ध के पूर्व जन्म की कथाएं निम्नलिखित में से किस में संकलित है? तो इसका सही आंसर है जातक कथा। आगे चलते हैं हम लोग। भोपाल की किस बेगम ने सांची के स्तूप के संरक्षण में योगदान दिया? तो इसका सही आंसर है शाहजहां बेगम, सुल्तान जहां बेगम। तो इसका सही आंसर होगा डी, बी और सी दोनों सही है। आगे चलते हैं हम लोग। बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? तो इसका सही आंसर है सिद्धार्थ।
आगे चलते हैं हम लोग। महावीर का जन्म कहाँ हुआ? तो इसका सही आंसर है वैशाली। आगे चलते हैं हम लोग। जैन समुदाय में प्रथम विभाजन के श्वेतांबर संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? तो इसका सही आंसर है स्थूलभद्र। आगे चलते हैं हम लोग। स्तूप संबंधित है निम्न से, तो इसका सही आंसर है बौद्ध। आगे चलते हैं हम लोग। कुंडलवन कश्मीर में चतुर्थ बौद्ध संगीत किस शासक के काल में हुई? तो इसका सही आंसर है कनिष्क। आगे चलते हम लोग। सूफी परंपरा में पीर से क्या अर्थ है? तो इसका सही आंसर है गुरु। आगे चलते हैं हम लोग। भक्ति एवं सूफी आंदोलन के संतों का योगदान था, तो इसका सही आंसर है धार्मिक भेदभाव में। आगे चलते हैं हम लोग। भक्ति आंदोलन भारत के किस क्षेत्र में प्रारंभ हुआ था? तो इसका सही आंसर है दक्षिण। आगे चलते हैं हम लोग। कीर्तन को प्रारंभ करने वाले संत का क्या नाम था? तो इसका सही आंसर है चैतन्य महाप्रभु। आगे चलते हैं हम लोग। निजामुद्दीन औलिया किस सूफी सिलसिले से संबंधित है? तो इसका सही आंसर है चिश्ती। आगे चलते हैं। तालवंडी किसका जन्म स्थान है था? तो इसका सही आंसर है नानक। आगे चलते हैं। किस काल में प्रशासन में न्यायांकर व्यवस्था एवं आयांगर व्यवस्था प्रचलित थी? तो इसका सही आंसर है विजयनगर काल। आगे चलते हैं हम। पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में कौन सा प्रसिद्ध युद्ध हुआ? तो इसका सही आंसर है तालीकोटा का युद्ध। आगे चलते हैं हम लोग। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब हुई? तो इसका सही आंसर है तेरह सौ छत्तीस ईस्वी। आगे चलते हैं हम लोग। कृष्णदेव राय किस साम्राज्य के राजा थे? तो इसका सही आंसर है विजयनगर साम्राज्य। आगे चलते हैं। प्रसिद्ध ऐतिहासिक स्थल हम्पी किस जिले में स्थित है? तो इसका सही आंसर है विजयनगर।
आगे चलते हम लोग। कृष्णदेव राय के दरबार में अष्ट दिग्गज कौन थे? तो इसका सही आंसर है आठ तेलुगु कवि। आगे चलते हैं। विजयनगर की स्थापना किसने की थी? तो इसका सही आंसर है हरिहर एवं बुक्का। आगे चलते हैं। अकबरनामा की रचना किसने की थी? तो इसका सही आंसर है अबुल फजल। आगे चलते हैं हम लोग। प्रथम पानीपत का युद्ध कब लड़ा गया था? तो इसका सही आंसर है 1526 ईस्वी। आगे चलते हैं हम लोग। आईने ए अकबरी कितने भागों में विभक्त है? तो इसका सही आंसर है तीन। आगे चलते हैं हम लोग। अकबर का वित्त मंत्री कौन था? तो इसका सही आंसर है टोडरमल। आगे चलते हैं हम लोग। तंबाकू पर किस शासक ने प्रतिबंध लगाया? तो इसका सही आंसर है जहांगीर। आगे चलते हैं हम लोग। मुगल काल में सर्वाधिक उपजाऊ भूमि को क्या कहा जाता है? तो इसका सही आंसर है पोलज। मुगल काल में साम्राज्य की आय का सर्वाधिक महत्वपूर्ण साधन क्या था? तो इसका सही आंसर है खिराज, यानी भू राजस्व। तो आज के लिए इतना ही फ्रेंड। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की घंटी को दबाना ना भूलें। और मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिए कि अगली वीडियो कौन सी सब्जेक्ट की चाहिए। धन्यवाद।